पाँच दिन इन पत्तियों की चाय बनाकर पी लो। शुगर रोग, कोलेस्ट्रॉल, पेट के रोग, मोटापा, कमजोर आँखें, अनिद्रा और ये दिल की बीमारियाँ आपके आसपास भी नहीं आएँगी और आप 90 साल तक बिल्कुल स्वस्थ जीवन जियोगे। आपके शरीर की हर तरह की बीमारी का इलाज हो जाएगा। नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसी चमत्कारी पत्तियों के बारे में बताऊँगा। दोस्तों यदि आप इन पत्तियों को पानी में उबालकर पी लेते हैं, यानी इनकी चाय बनाकर इनका सेवन कर लेते हैं, तो दोस्तों आपको चमत्कारी नतीजे दिखाई देंगे। दोस्तों इन पत्तियों को पानी में उबालकर पीने से आपके शरीर की इम्यून पावर, रोगों से लड़ने की शक्ति बढ़ जाएगी और आपके शरीर को सर्दी, खांसी, जुकाम जैसी बीमारियाँ कभी आसपास भी नहीं आएँगी। दोस्तों इन पत्तियों का प्रयोग करके आपको पाचन संबंधी बीमारियों से छुटकारा मिल जाएगा, क्योंकि ये पत्तियाँ पेट और आंत में ऐंठन को दूर करने वाली दवाई से भी अधिक तेज काम करती हैं। इसके कारण आपका पाचन मजबूत होगा, आपको पेट का कोई भी रोग नहीं होगा। दोस्तों यदि आपकी आँखों की रोशनी कमजोर है तब भी ये पत्तियाँ आपके लिए बहुत अधिक चमत्कारी हैं। दोस्तों आपने इन पत्तियों को पानी में उबाल कर पीना है और इनकी भाप आँखों में लेनी है। और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तो दोस्तों आपको चमत्कारी नतीजे दिखाई देंगे। आपकी कमजोर आँखों की रोशनी भी बढ़ जाएगी। आपके वजन को भी कम करने में बहुत अधिक चमत्कारी हैं, क्योंकि ये पत्तियाँ फाइबर से भरपूर होती हैं और यह न सिर्फ आपके वजन को कम करने में सहायक हैं, बल्कि शरीर में अतिरिक्त वसा को बनने से भी रोकती हैं। यदि आपको सांस से जुड़ी कोई भी बीमारी है, जैसे अस्थमा है या आपकी छाती में जमा कफ है, दोस्तों तब भी आपको इन पत्तियों की चाय बनाकर पीनी है, इन पत्तियों को पानी में उबाल कर पीना है और आपके ये रोग दूर हो जाएँगे। दोस्तों ये पत्तियाँ आपके खून को साफ करने का काम करती हैं, क्योंकि इन पत्तियों की चाय पीने से शरीर के अंदर से ये शरीर को डिटॉक्स करती हैं, जिससे कि आपके शरीर का खून साफ होगा। और जब आपके शरीर का खून साफ होगा तो आपके शरीर चेहरे पर मुहासे नहीं आएँगी। तो रेगुलर यदि आप इन पत्तियों की चाय बनाकर पिएंगे तो जिन लोगों को हार्मोनल असंतुलन के कारण मुहासों की समस्या है या खून की गंदगी के कारण चेहरे पर मुहासे, कील मुहासे, छाइयाँ आ जाती हैं, तो दोस्तों वो इस चाय का प्रयोग कर सकते हैं। इस चाय के प्रयोग से एक तो उनका खून साफ होगा, उनका खून पतला होगा और दूसरा दोस्तों उनको कोलेस्ट्रॉल की कोई समस्या नहीं होगी, क्योंकि ये पत्तियाँ खून को नेचुरल तरीके से साफ करती हैं और इनमें फाइबर भी अधिक मात्रा में होता है, जो आपके कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करने में बहुत अधिक सहायक है। फाइबर कोलेस्ट्रॉल को खून में घुलने से रोकता है और इस प्रकार यह आपको दिल की बीमारियों heart attack, heart blockage और दिल की बीमारियों से बचा कर रखती हैं। दोस्तों, यदि आप स्वस्थ दिमाग पाना चाहते हैं और एक अनिद्रा जैसी बीमारी से भी बचा रहना चाहते हैं तो आपको इनकी पत्तियों के पानी में उबालकर सेवन करना चाहिए। आप इनकी पत्तियों को वैसे भी चबाकर खा सकते हैं, पर लेकिन यदि पानी में उबाल कर पिएंगे तब आपको उससे अधिक फायदा होगा। ये आपके high bp को कंट्रोल करेंगे क्योंकि इसमें मौजूद पोटासियम खून में सोडियम की मात्रा को कंट्रोल करता है और इसके दुष्प्रभाव से बचाता है। इसके अलावा इन पत्तियों में नाइट्रेट की भी मात्रा होती है जो आपके ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करते हैं। साथ ही इसमें मैग्नीशियम भी अधिक मात्रा में पाया जाता है जो महिलाओं में हाई ब्लड प्रेशर के खतरे को कम करता है और उनको दिल की बीमारियों से बचा कर रखता है। डायबिटीज की बीमारी में भी ये पत्तियां बहुत अधिक चमत्कारी हैं। खून में शर्करा की मात्रा को कम करके मधुमेह के खतरे को कम करती हैं। इसमें पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट गुण भी शुगर लेवल को कंट्रोल करने में आपकी मदद करते हैं। ये आपके लीवर को हेल्दी बनाकर रखती हैं, लीवर को डिटॉक्स करती हैं दोस्तों। और ये हमारा लीवर ही है जो हमारे शरीर को बहुत सारी बीमारियों से बचा कर रखता है, क्योंकि ये लीवर हमारे शरीर के इंजन की तरह काम करता है। और दोस्तों, ऐसी है ये सौंफ की पत्तियां जिनकी बात हम आज की वीडियो में कर रहे हैं। दोस्तों, ये आपके चेहरे पर भी नया ग्लो लाती हैं क्योंकि ये कोलेजन को बढ़ाती हैं, जिससे कि आपके चेहरे पर नया ग्लो आता है। दोस्तों, त्वचा को डीप क्लिंजिंग भी करती हैं ये सौंफ की पत्तियां, एक्ने कम करती हैं, एंटी एजिंग गुणों से भरपूर हैं। आप इनकी पत्तियों को पानी में उबालकर उस पानी से अपने चेहरे को भी धो सकते हैं, उससे आपके चेहरे के रोम छिद्र खुल जाएंगे। ये आपके चेहरे को अंदर तक साफ करेंगी। ऐसी है ये चमत्कारी पत्तियां। तो चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं कि आपने इन पत्तियों का प्रयोग करना कैसे है। दोस्तों, आपने क्या करना है, ये एक मुट्ठी पत्तियां लेनी है और इनको अच्छी तरह से धोकर आपने साफ कर लेना है। अब आपने एक से डेढ़ गिलास पानी आग पर उबलने के लिए रखना है, जैसे कि ये हमने रख दिया। अब दोस्तों, आपने ये एक मुट्ठी सौंफ की पत्तियों को इसमें डाल देना है और इस पानी को आपने तब तक उबालना है जब तक कि आपने एक से डेढ़ गिलास पानी लिया था और वो उबल उबल कर एक कप ना रह जाए। और जब यह पानी उबल उबल कर एक कप रह जाए तो दोस्तों आपका नुस्खा रेडी है आपके शरीर को निरोगी बनाने के लिए, आपके शरीर को बहुत सारी बीमारियों से बचाने के लिए। दोस्तों, आपने इस नुस्खे का सेवन हर रोज सुबह खाली पेट करना है और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तो आपके चेहरे पर नया ग्लो आ जाएगा, आपके शरीर की इम्यून पावर बढ़ जाएगी, खून की गंदगी साफ हो जाएगी, वात पित्त और कफ को भी बैलेंस करने का काम करेगा ये नुस्खा। तो दोस्तों देखा कितना चमत्कारी है ये सौंफ की पत्तियां। दोस्तों आप इनका सेवन हर रोज कीजिए और अपने शरीर को भी ठंडा रखिए। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी Subscribe कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।